आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसा टिप्स लेके आई हूँ अगर आप उससे यूज करोगी तो आपके हाथ पेर या जहाँ पर भी आपकी काले दाग धपे हो तूरंती उठ जाएगा वीडियो शुरू करते हैं सुरू काने से पहले मेरी जन को सब्सक्राइब कर लिजिए और बैल ऐकन को दबा दीजिए सबसे पहले आप देख रही हो मैं एक आधा नीबू लेके अपने हाथ पर गिस रही हूँ इसी तरह हाथ को पानी में डूबो के फिन नीबू से आपको इसी तरह से गिसना है दोस्तों तो फिर आपको काला जाने के कोई जरूरत नहीं है कितना भी काला होना हाथ वो अपने आपनी सपेद हो जाएगा कुछी दिनों के अंदर अगर आप मेरी ये तिस फॉलो करोगी तो आपको बहुत अच्छा एक रिजल्ट मिल जाएगा तो आप देख सकती हो कितना अच्छा एक रिजल्ट आ गई है सिर्प और सुप एक बार घिसके तो मैंने ये पानी में क्या डाला है क्या का इससे मिजलाया है तो आपको वो दिखा देते हैं चलिए फिर दोस्तों अच्छे तरह से वीडियो को देख लीजिए सबसे पहले मैं थोड़ा सा पानी इसके अंदर डाल दिया है फिर इसके अंदर डालूंगी सैंपू किसी भी बेंट के आप सैंपू डाल सकती हो सैंपू डालने के बाद आपको थोड़ा सा इसे मिक्स कर लेना होगा मिक्स करने के बाद इसके अंदर मिलाना होगा एक चमच नमक जो जो चीज में मिला रही हो दोस्तों वो सभी के सभी आपके घर में मौझूद रहेगी तो ये टिप्स बनाने के लिए आपको जादा से जादा 5 से 10 रुपई ही खरस करना परेगा दोस्तों फिर इसके अंदर में डालूँगी आधा नीवू के रस फिर इसी पानी में अपने हाथ को अच्छे तरह से डुबो के 2 मिनिट तक ऐसे ही रहने दीजिए दोस्तों जितना हो सके आप इसे पूरी तरह से भीगो लीजिए भीगोने के बाद क्या करनी है एक आधा नीवू लेना है आधा नीवू लेके उसे हाथ को आपको इस तरह से गिसना है तो भी दोस्तों इसी तरह आप 2 मिनिट तक अपने हाथों को अच्छे तरह से गिस लीजिएगा तो आपको बहुत अच्छा एक रेजल्ट मिल जाएगा जो धूब के अकारेन हमारे हाथ जल जाती है काला दाग धब्बे पड़ जाती हो सभी के सभी तुरंती उठ जाएगा तो सेम टेकनिक से आप पैर को भी इसी तरह साप कर लीजिए अगर दोस्तों तो फिर आपको पेडिक्योर करना नहीं परेगा अब मैं आपको बताऊंगे दूसरा टिप्स हमारा स्वरीर का जो हिस्सा धकर रहती है वही सपेद होती है और जो बाहर रहती है वह काला हो जाती है तो आप देख सकते हो वीडियो मेरी हाथ की इस तरह से काला हो गई है तो मैं ये apply करके आपको दिखाती हूँ ये बहुत ही strong एक tip से दोस्तों आप अगर एक बार करोगी तो एक बार में ही आपको बहुत अच्छा result मिल जाएगा तो मैंने इसे कैसे बनाया चलिए दोस्तों वो अच्छे से देख लेते हैं तो वीडियो को बिल्कुल भी skip मत करिएगा पूरा देखिएगा और वीडियो अच्छे लग रही है तो फ्लीज एक like जरूर कर दीजिएगा तो सबसे पहले मैंने एक बोल ले लिए और उसके अंदर डाल दिया है दो चमच नीबू के रस अब बतन को एक साइड में करते हैं और ले लेते हैं छोटा सा एक कटोड़ी जिसके ओपर रग दीजिए एक ग्रेटर और आधा आलू को आपको इससे ग्रेट करना होगा इस तरह से आपको ग्रेट करके इसकी पूरी रस को निचोल लीजिए और नीबू के रस के अंदर इसको डाल दीजिए डालने के बाद इसके अंदर आपको क्या डालनी है वह अच्छे से देख लीजिए दोस्तों इसके अंदर में डाल रही हूँ एक चमच कॉफी पाउडर थोड़ा सा आपको मिक्स कर लेना है मिक्स करने के बाद आपको एड़ करना है ब्लीच जो हम लोग फेस पे यूज करती हूँ वही वालक ब्लीच आपको इसके अंदर डालना होगा फिर आपको थोड़ा सा इसे मिक्स कर लेना है मिक्स करने के बाद नेक्स इंग्रिडियन् आधा चम्मच इनू इनू तो हम सभी के घन में होते हैं दोस्तों इसको देने के बाद आपको तुरंथी इस तरह से मिक्स करने होगा मिक्स करने के बाद आप देख सकती हो किस तरह से ये बन गई है तो इसके बाद आप आधा नीबू लेजिए और इस मिक्सचर को अपने हात प्राडिन करोंगे तो आपको बहुत अच्छा रेजल्ब मिल जायगा दोस्तों और आपको एक बार बताती हुए इसे मूँ पर बिल्कुल भी मत यूज़ करना दोस्तों ये सिर्फ पर सिर्फ हाथ और पैर के लिए हैं आप इससे इस तरह से हाथों पर भी दे सकती हो दोस्त झाल झाल